पेपर लीक मामले में एसओजी के हत्थे चढ़े शिक्षक Rajendra Yadav ने अपने कई परिचितों को सरकारी नौकरी में लाने के लिए प्रतियोगी परीक्षा से पहले पेपर पढ़ाया। सूत्रों के मुताबिक एसओजी की पड़ताल और आरोपी से पूछताछ में मामला सामने आया है कि उसने अपनी पुत्र वधू को भी फर्स्ट ग्रेड टीचर का पेपर परीक्षा से पहले पढ़ा दिया था। पुत्र वधू का परीक्षा में चयन भी हो गया था और चित्तौड़गढ़ में उसकी नौकरी लगी। गत सरकार में आरोपी ने राजनीतिक पहुंच के चलते पुत्र वधू का तबादला जयपुर करवा लिया था। एसओजी ने आरोपी शिक्षक राजेंद्र के संबंध में उसके निवास स्थान के आसपास के क्षेत्र में पड़ताल की और लोगों ने बताया कि शिक्षक राजेंद्र ने अपने बेटे की शादी और बहू को पहली बार घर लाया तब सोने के जेवरों से लाद रखा था। बहू को इतना सोना पहन देख सब दंग रह गए थे। एसओजी को अब तक आरोपी के पास मिली संपत्ति के अलावा आधा दर्जन प्लाटों की जानकारी मिली है, जिनकी तस्दीक की जा रही है। एसओजी सूत्रों के मुताबिक आरोपी शिक्षक Rajendra Yadav शहीद मेजर दिग्विजय सिंह सुमाल राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय खातीपुरा में शिक्षक पद पर पदस्थ है। आरोपी का स्कूल क्षेत्र का नोडल स्कूल है और यहां से अन्य नौ निजी स्कूलों में भी प्रतियोगी परीक्षाओं व बोर्ड की अन्य परीक्षाओं के पेपर आते जाते थे। आरोपी राजेंद्र वर्ष 2011 से स्कूल में सहायक परीक्षा प्रभारी भी रहा है और वर्तमान में प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर खुद की निगरानी में रखवाता था। आरोपी शुरुआत में परीक्षा में अभ्यर्थियों की नकल करवाकर मदद करता था, लेकिन वर्ष 2015 से पेपर लीक गिरोह से जुड़ गया था। एसओजी शिक्षक Rajendra Yadav और पटवारी हर्षवर्धन के जरिए पेपर लीक के जरिए नौकरी में आने वालों की भी सूची बना रही है। दोनों ने करीब साढ़े पाँच से छह सौ लोगों को सरकारी नौकरी में लगवाया है। इनमें पटवारी हर्षवर्धन के अधिकांश मामले हैं। एसओजी सूत्रों के मुताबिक पेपर लीक मामले में सरकार आरोपियों के खिलाफ सख्ती से कार्रवाई करने के पक्ष में सख्त है। सरकार की सख्ती बरकरार रहने पर पेपर लीक व डम्मी अभ्यर्थियों के जरिए सरकारी नौकरी में आने वाले सभी लोगों का पता लगाकर उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।